बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का नमस्कार सुप्रभात मैं हूँ प्रीती सिंग आप देख रहे हैं सुभना बजे आए शुरुवात करते हैं मुख्य समाचारों के साथ प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने लगातार दूसरी बार समहाली देश की कमान राश्पदी भवन में भविस समारों मिली शपत मंत्री परिशद में 24 कबिनेट मंत्री नौस्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री और 24 राज्य मंत्री शामिल नई कबिनेट की पहली बैठा काज बीजेपियर द्यक्षामिच्षा और पूर विदेश सचिर्थ एस जैशंकर समेथ एक तिहाई ने चहरे केंद्री मंत्री परिशद में शामिल निर्मला सीता रमन, सृती इरानी और हर्सम्रत कौर बादल समेथ छे महिलाई बनी मंत्री, गडबंदन सायोगियों, शिवसेना, लजेपी, शिरो मनियकाली दल और आर्पी आई को भी मिली जगह शापत ग्रहन के बाद उपराश्पती ने प्रधान मंत्री, नरेंद्र मोदी और केंद्री मंत्री परिशद को दी शुब काम नाएं समावेशी, शौतर्फा और तेज रफ्तार से विकास की जताई उमीद, प्रधान मंत्री ने कहा नई टीम, यूवा, उर्जा और प्रशासनिक अनुभव का मेल, देश के प्रगती के लिए करेंगे काम, पूर्व केंद्रे मंत्री अनुन जेटली और सुश्मा स्वराज न प्रखात में आर्तिक सहयोग बढ़ाने के तरीखों पर हुई चर्चा, बिंस्टेक सबूगे नेताओं के अलावा, मौरिशियस की प्रधान मंत्री के साथ, द्वी पक्षिय अबारता आज। पाकिस्तान की वेस्ट इंडी से भड़ाद। निर्मला सीता रामन, दूस्वे इन दे नेम अफ गौड। प्रधान मंत्री नरींदर मोधी ने लगातार दूसरी बार देश की कमान समहाल ली है। राश्पती भवन में कल शाम हुए समारो में राश्पती रामनात कोविन ने उन्हें पद और गोपनियता की शपत दिलाई। प्रधान मंत्री के साथ कुल 24 कैबिनेट मंत्रियों, 9 राज्य मंत्रियों स्वतंत्र परभार और 24 राज्य मंत्रियों ने भी शपत ली। प्रधान मंत्री ने प्रधान मंत्री के रूप में शपत ली। कि मैं बीदी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के रूप में नरेंद्र दामोदर्दास मोदी इश्वर की सपत लेता हूँ। कि मैं बीदी द्वारा स्थापित भारत के सम्विधान के प्रती सच्ची स्रध्धा और निश्चा रखूंगा। मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा। मैं संग के प्रधान मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रध्धा पूर्वक और शुद्ध अंतह करण से निर्वहन करूंगा। तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और वीधी के अनुसार न्याय करूगा। मैं, मैं नरेंद्र दामदर्दास मोधी इश्वर की सपट लेता हूँ कि जो विशय संग के प्रधान मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा, अथवा मुझे ग्याद होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को नरेंद्र दामदर्दास मोधी ने हर मैदान में सफलता हासल की कल उन्होंने प्रधान मंत्री के तौर पर नकेवल अपने दूसरी पारी का आगास किया बलकि पढ़ने जवाल लेहरो और इंद्रा गांदी के बाद पूर भहुमत के साथ लगातार दूसरी बार सत्ता के शिखर पर पहुँचने वाले तीसरे प्रधान मंत्री बन गए राश्रवाद और विकास के नारे के साथ अपने करिश्माई विक्तित्व से नरेंद्रमोदी के नित्रत्व में लोग सभा चुनाओं में बीजेपी को कई राज्जियों में 50 फीजदी से अधिक वोट और 303 सीटे मिली जबकि 2014 के आम चुनाओं में बीजेपी ने 282 सीटो पर जीत हासल की थी अप्रधान मंत्रे नरेंद्रमोदी के बाद राजनाथ सिंग को पद और गोपनियता की शपत दिलाई गई मैं मैं राजनाथ सिंग इश्वर की सपत लेता हूं की मैं विधिद्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची प्रधा और निस्था रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं संग के मंतरी के रूप में अपने कर्तव्यों का त्रधा पुर्वक और सुद्ध अंतक करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भै या पक्षपाद अनुराग या द्रेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार नियाय करूँगा मैं मैं राजनात सिंग इश्वर की सपत लेता हूँ की जो विषय संग के मंत्री के रूप में मेरे विशार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतब्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगा राजनाथ सिंग 2005 से 2009 तक पार्टी अध्यक्ष रहने के बाद 2013-14 में भी BJP अध्यक्ष रहे उन्हीं के अध्यक्ष रहते पहली बार प्रधान मंत्री पद के लिए नरिंद्र मोदी के नाम पर मुहर लगी थी राजनाथ सिंग 20 अक्टूबर 2000 को उत्तप्रदेश के मुख्य मंत्री बने हाला कि उनका कारेकाल दो साल से भी कम समय कर रहा और इसके बाद केंद्र के अटल बिहारी वाच्चपे के अंडिये सरकार में भूतल परिवहन और क्रिशी मंत्री उन्हें बनाए गया था राजनाथ सिंग 2009 में घाजियाबाद और 2014 और 2019 में लखनव से सांसद निर्वाचित हुए 2014 में जब बीजेपी की सर्गार बनी तो उन्हें देश का ग्रिह मंत्री बनाए गया सुधान मंत्री नरीन रमोदी और राजनाथ सिंग के बाद बीजेपी अध्यक शामिच शाह को राश्पती रामनात को में निपद और गोपनियता की शपत दिलाई मैं अमित अनिल चंद्र सा इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रती सची स्रद्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और खंडता अक्षून रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तव का सद्दा पुर्वक और सुद्ध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपाद अनुराज या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार न्याई करूंगा मैं मैं अमित अनिल कंद्रशा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय संग के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवा जब की ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपिक्सित हो मैं प्रत्यक्स अत्वा अप्रत्यक्स रूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूँगा ने जाने वाले अमित शाभी देश में बीजेपी के प्रशार प्रसार में जुड़ गए 2019 में लोग सफ़ा चुनाओं में उन्होंने बीजेपी को प्रशंड बहुमत दिलाने में एहम फूमी का निभाई नितन गडगरी ने कल मोधी मंदल में दूसरी बार कैबनेट मंतरी के तौट पर शपतली मॉंबई पूरे हाईвे का निर्माण तैस समय में पूरा करके खासी सरहना बटोरने वाले नितन गडगरी ने नेरेंद्र मुदी सरकार के अपने कारिकाल में इस विशेश्टा को बर्खरा रखते हुए सड़क परिवन और राजमार्ग जहाज रानी मंतरी के तौर पर कई परियोजनाएं समय पर पूरी की राम विलास पासवान को भी कल कैबिनेट मंतरी के तौर पर शपत दिलाई गई राम विलास पासवान के राजनीतिक सफर की शुरुआत उन्निसो साथ के दशक में हुई थी अटर भिहारिवाजपे के नित्रत वाली सरकार में वो कोईला मंतरी बने पिशली मोदी सरकार में भी राम विलास पासवान मंतरी मंडल में शामिल थे पियुश गोईल ने मोदी सरकार के दूसरे कारेकाल में एक बड़ फिर मंतरी पत के शपत ली है केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार के पहले कारेकाल का आखरी बजट पियुश गोईल ने पेश किया था वरतमान में पियुश गोईल राज्य सभसान सद है सदनन्द गोडा करनाटक के कददावर नेता माने जाते हैं देवरा गुंडा, वेंकपा सदनन्द गोडा, एक सक्रीय राज्यनेता और करनाटक के पूर मुख्य मंत्री हैं वो मोधी सरकार के पहले केबिनेट में सांखी के और कारिकरम कार्यान वियन मंत्री थे नरेंद्र गोडी की नई सरकार में बीजेपी की पर इशनेता निर्मला सीतारमन को फिर से शामिल किया गया है 2014 ही मोधी सरकार में रक्षा मंत्री रही निर्मला सीतारमन उन महिलाओं में से एक हैं जिन्होंने राजनीती में बहुत कम समय में अपना अलग मुकाम हासल किया है बतौर रक्षा मंत्री उन्होंने कड़ी चुनोतियों का सामना किया पिहार के पटना साहिब लोग सभा से जीते इस सांसद रवी शंक प्रसाद दो बारा मंत्री बन गए हैं उन्हें नरेंदर मुदी की सरकार में फिर शामिल किया गया है राजपते रामनाथ कोवें देउने पद और गोपनियता कि शबद दिलाई रवी शंक कप्रसाद पहले भी मुदी सरकार में खानून मंत्राले कि झमेधारी समحाल रहे थे पहली मोधी सरकार में उन्हें मानव संसादन विकास मंतरी का पद मिला था जुलाई 2016 में सम्रिति घंष्वानी के मंतराले में फिर बदल हुआ और उन्हें कपडा मंतराले का प्रभार मिला था पूर्व विदेश सचिव सुब्रुमन्यम जैशंकर केंदर सरकार में पहली बार मंत्री बने हैं पदमिश्वी से सम्माने तैस जैशंकर ने मूदी सरकार में मंत्री पद की शपत ली भारते राज ने एक जैशंकर जनवरी 2015 से 2018 तक देश के विदेश सचिव रहे नरेंदर सिंग तोमर ने भी एक बार फिर कैबिनेट मंत्री पद के शपत ली मुदी सरकार के पहले कारेकाल में नरेंदर सिंग तोमर के पास ग्रामीर विकास और कोईला मंत्रा ले था मत्यप्रिदेश की मुरायना लोग सबा सीट बीजेपी के नरेंदर सिंग तोमर ने इस सीट से जीत हासल की थी डॉक्टर से राजनेता बने हर्शवर्धन राश्ट्रे राजधानी दिल्ली के एक मात्रनेता हैं जिने नरेंदर मुदी के मंत्री मंडल में जगा दी गई है पिशली सरकार में हर्शवर्धन को पहले स्वास्त और परिवार का लियान मंत्राले दिया गया था बाद में उन्हें प्रित्वी विज्ञान और विज्ञान एवं प्रोध्योगे की मंत्राले का प्रभार दिया गया था प्रकाश ज्यावडेकर नेभी कल मंत्री पत की शपत ली वो राज्यसभा सांसद हैं उन्हें मोदी सरकार के पहले कारेकाल में सबसे पहले परियावरन मंत्री, संसदे कार्यों के राज्य मंत्री, सूशना और प्रसारन राज्य मंत्री स्वतन प्रभार का जिम्यदारी दिये गी थी और बाद में मंतरी मंदल पुर्णर गठन के बाद मानव संसादर विकास मंतिरा ले दिया गया था जावडेकर दुज़ार दुज़ाराट सिराज्य सभा के सांसद है धरमेन प्रधान ने भी मोधी सरकार के दूसरे कारेकाल में मंत्री बद के शपत ली है मोधी सरकार के पहले कारेकाल में धर्मेन प्रधान भारत सरकार में पैट्रोले में फ्रकरतिक गयास मंत्री थे पंजाब के भटिटनास से सांसद हरसम रथकौर ने कैबिनेट मंत्री के रूपध पे शपत्ली है हरसमृत को और बादल एक महिला राजने तेगी हैं वो पिशली सरकार में खाद्य प्रसंस करन उद्ध्योग मंत्री थी थावर्चंद गहलौत ने भी कैबिनेट मंत्री के तौर पर शपत ली थावर्चंद गहलौत मोदी के पहले कारेकाल में भी मंत्री रह चुके हैं गिरी राज सिंग को एक बार फिर मंत्री मंडल में जगा मिली है पिशली नरेंद्र मोदी सरकार में उनके पास सूक्ष में लगू और मध्यमुध्यम मंत्रा ले था अरे द्वार लोगसबा सीट पर जीत कर लोगसबा पहुचे रमेश पुखरयालने शंक ने भी मोदी सरकार के दूसरे कारेकाल में मंत्री पत की शपत ली शिव सेना से दक्षण मुंबई से सांसद अर्विंद सावंथ ने मोधी सरकार के दूसरे कारेकाल में मंत्रीपद की शापतली है अर्विंद सावंथ लोगसबा क्षित्र मुंबई दक्षण से सांसद है उन्होंने शिव सेना के टिकट पर 2014 का लोगसबा चुनाओ भी जीता था चंदॉली से लोगसबा सांसद महिंदर नाद पांडे को इस बार कैबिनेट मंत्री बनाए गया है राज्यस अभासांसद मुखतार अबास नक्वी ने भी नरेंदर मुदी सरकार के दूसरे कारेकाल में कैबिनेट मंत्री के तौर पर शामिल हुए है उन्होंने भी कल शपतली बीजेपी के राष्टे उपा ध्यक्ष भी रह चुके हैं और पिशली सरकार में उन्हें अल्प संखक मामलो का कैबिनेट मंत्राले का जिम्म सौपा गया था वहीं करनाटक की धारवार लोग सबसीट से जीत कर सदन पहुचे प्रलाद जोशी को कैबिनेट मंत्राले में ला है वह करनाटक में बीजेपी के प्रदेश धेक्ष भी रह चुके हैं उनके पहचान एक कारोबारी के तौर पर भी है हमेरपूर से बीजे पिसांसर अनुराग ठाकोर मोदी सरकार में मंत्री बने हैं दिल्ली में हुए समारों में पद और गोपनिया ताकी कल उन्होंने भी शपत ली है राविंदर जीत ने भी कल शपत ग्रेंड किया उन्होंने लोगसभा चुनाव में अतिहासिक जीत हासल की है मोदी सरकार के दूसरे कारेकाल के लिए मंत्री बने है कंतोश गंगवार ने भी कल मोदी सरकार में बतौर राजमंत्री शपत ली कंतोश गंगवार भारती राजनीती का एक जाना पहचाना नाम है मोदी सरकार में गंगवार को दोबारा मौका मिला है और इससे पहले भी गंगवार मंत्री रचुके है केंद्री मंत्री परिशद में राज्यमंत्री स्वतंत्र प्रभार के तौर पर जिनोंने शपत लिए उनमें संतोश गंगवार के अलावा रावेज रजीत सिंग, श्रीपद नाइक, जीतेंद्र सिंग, कीरेन रीजुजू, साथी प्रलाहद पटेल, इसके अलावा आरके सिंग, साथी हर्दीपूरी और मनसुख मांडविया भी शामिल हैं बनसुख मांडविया ने कहा कि वो नए भारत के निर्मान के लिए काम करना जादी रखेंगे जो है उसको साकर करना प्रदान मंत्री के जी के दिशा निर्देश के अनुसार हमें मंत्रा लई में जी जान से काम करते रहेंगे और नया भारत के निर्माण में हमारा भी कंट्रिबूशन करेंगे में राज्य मंत्री के तौर पर शापत लेने वालो में पगन सिंग कुलस्ते, अश्मिनी चौबे, अर्जुनराम मेगवाल, वीके सिंग, कृष्णपाल गुर्जर, राज सहाब दानवे, जी किशन रेड़ी, उर्शुतम रुपाला, रामदास अठावले, साध्मे निरंजन जोती, बाबुल सुप्रियो, संजीव बालियान, संजन होत्रे, अनुराग ठाकुर, तुरेश अंगडी, नित्यनन राय, रतनलाल कटारिया, वी मुल्ली धरन, और रेनुका सिंग सरूता, इसके लावा, सोम प्रकाश, नामेश्वर तेली, प्रताब चंदर सारंगी, केलाश चौधरी और देवश्री चौधरी शामल हैं उप्राश्पतिय अम्वेंगे नाइडू ने नरेंदर मोदी को दूसरी बार देश के प्रधान मंतरी का पद ग्रहन करने पर शुब कामनाई दी हैं उन्होंने ट्वीट किया कि प्रधान मंतरी के नित्रतों में भारत तीवरतर, सामावेशी, चतुर्दिक विकास करेगा और विश्व समुधाय में अपनी प्रतिष्ठा में और वृध्धी करेगा वो प्राश्पती ने मंतरी परिशद में उनके सहयोगियों को भी शुब कामनाई दी वोई प्रधान मंतरी नरेंद्रबोदी ने शपत लेने के बाद ट्वीट करके शपत लेने वाले सभी मंतरियों को बधाई दी उन्होंने लिखा कि ये टीम उर्जा से भरे युवाओं और प्रशासने का नुभव रखने वालों का मिश्रण है इसमें ऐसे लोग हैं जो सांसद के रूप में उभर कराएं हैं और ऐसे भी हैं जिनका पहले शांदार पेशेवर करिया रखा है केंद्रे मंतरी अमिद्शा ने खुद पर विश्वास जताने के लिए प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी के प्रतिया भार जताया और दूसरी बार प्रधान मंतरी के रूप में शपत लेने के लिए उन्हें बधाई दी अमिच्छाने मंत्री परिशद के सहयोगियों को भी बताई थी और उन्होंने ट्वीट किया कि हम प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी के नित्र तुमें एक मजबूत और संब्रध न्यू इंडिया बनाने की प्रतिग्या को आगे बढ़ाने के लिए कड़ी महनत करेंगे पूर्व केंद्री मंत्री और बिजेपी के वरिश ने अरुन जेटली ने भारत के प्रधान मंत्री के रूप में दूसरी बार शपत लेने पर नरिंदर मोदी को बताई दी उन्होंने केंद्री मंत्री परिशद में शामिल सभी सदस्यों को शुब काम नाए दी अरुन जेटली ने ट्वीट किया कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रितु में भारत प्रगती के पत पर तेजी से आगे पड़ रहा है पूर्व केंद्रे मंत्री सुश्मा स्वराज ने भी ट्वीट किया प्रधान मंत्री ने पांच वर्षों तक मुझे विदेश मंत्री के तोर पर देश्वासियों और प्रवासी भारतियों के सेवा करने का मौखा दिया और पूरे कारेकाल में व्यक्तिकत तोर पर भी बहुत सम्मान दिया मैं आपके प्रतिक बहुत आभारी हूँ हमारी सरकार बहुत यह शश्विता से चले प्रभू से मेरी यही प्रार्थना है कॉंग्रेस पार्टी ने ट्वीट करके प्रधान मंतरी नरिंदर मोदी और उनकी नई कैबरेट के मंतरियों को बधाई दी और कहा कि वो भारत और उसके नागरिकों की प्रगती और विकास के लिए साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है तुधार मंतरी नरिंदर मोदी के साथ 57 अन्य मंतरियों ने भी गुरुवार को रोश्पती भवन में आयो जित समारों में शपतली है हाला कि पिछली सरकार के कई कैबिनेट मंतरियों को नई सरकार में जगहा नहीं मिली है बीजेपी के नेताओं मेनिका गांधी, सुरेश प्रभू, जीएपी नड़ा, राधा मोहन सिंग को इस बार मंतरी नहीं बनाय गया है कैबिनेट मंतरियों के लावा राज्यमंतरी रांक के भी राज्यवर्दन सिंग्रा थौर, महेश शर्मा, जैयन सिन्हा, SSL उवालिया, विजे गोयल, के अलफोन्स, रमेश जिग्जियानी, राम्रपाल यादव, अनंद कुमार हेगडे, अनुप्रिया पटेल, सत्यपाल स को भी मंतरी परिशद में शामिल नहीं किया गया है। के सभी पहलों पर विस्तार से बात हुई है, हमने दोनों देशों के बीच आने वाले समय में आर्थिक और सामाजिक सहयोग बढ़ाने को और घनिष्ट करने के उपायों पर चर्चा की। शेश दूद रिसाडा बुनरिच शामिल हैं। और अब बात क्रिकेट विश्वकाप की। अब बात क्रिकेट विश्वकाप की। अब बात क्रिकेट विश्वकाप के लिए जोफ्रा आठशर ने तीन विकेट लिए बेंस्टोक्स ने दो विकेट लिए और शांदार प्रदर्शन के लिए बेंस्टोक्स को मैन अफ़ दमाथ चुना गया। वहीं विश्वकाप में आज पाकिस्तान और विस्ट इंडीज नौटिंगम के ट्रेंट ब्रिज मैदान में अपने अभियान की शिरुआत करेंगे। दोनों ही टीमें जीत के लिहाज से मैदान पर उतरेंगी और ये मैस्ट गुपह तीन बजे से शुरू होगा। और अब आद मौसम की पूरा देश भीशन गर्मी की चपेट में है और गर्म मौसम से फिलाल कोई रहत मिलती नहीं दिख रही है। राज़दानी दिल्ली में भीशन गर्मी का कहर जारी है। दिल्ली में कल 46.8 डिग्री सेल्सियस अधिक्तम तापमान दर्श किया गया जो 2013 माई के बाद माई में दर्श किया गया अधिक्तम तापमान है। दिल्ली में माई 2013 में 47.2 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्श किया गया था। सब्दर जंग में अधिक्तम तापमान 44.60 डिग्री सेल्सियस दर्श किया गया. और इसे के साथ फिलाल सुबर नौब जी के खबरों में मेरे साथ इत्मा ही और चलते चलते आपको छोड़ जाते हैं देश मर में अलग अलग हिस्तों के मौसम के हाल की जानकारी के साथ नमस्कार मlor मम मिल जी उको गया हैं लुप मतो。 आप मोठ काम हिस्तों के खबरो बा मिल जाया हिस्तों के यस्तों के अपकार झालो गजआкे साथल्सों कि रीक्तों के सा एक्लों के लानकार झाल झाल